शहर की ताज़ा खबरें देखने के लिए INBCN NEWS को यूट्यूब पर लाइक करें, सब्सक्राइब करें, साथ ही बेल आइकन दबाना ना भूलें। फिर सुपारी गोडाउन पर एफडीए का छापा, सड़ी सुपारी भरे ट्रक की जानकारी एफडीए को शिवसैनिकों ने दी। वाड़ी वडधामना ट्रांसपोर्ट क्षेत्र में बड़े पैमाने पर सड़ी सुपारी का आवागमन होने के मामले सामने आ रहे हैं। शुक्रवार को एक करोड़ से ज्यादा सुपारी पकड़ी गई थी। वहीं शनिवार को nagpur के अन्न औषधि प्रशासन सहायुक्त चंद्रकांत पवार ने छापामार कार्रवाई की, जिसमें चौबीस हजार चार सौ अट्ठानवे किलो तीन सौ पचास बोरी सुपारी की कीमत बावन लाख तिहत्तर हजार छह सौ पच्चीस रुपए बताई गई। सुपारी ट्रक पर लदी हुई थी। सुपारी सिरसी कर्नाटक से वडधामना एबीजी लॉजिस्टिक से ट्रक क्रमांक यूपी अठहत्तर डीटी बारह सौ अस्सी से लाद कर श्रीजी सेल्स कानपुर जा रही थी। दो दिन में ही यह दो बड़ी कार्रवाई होने से ट्रांसपोर्ट क्षेत्र में हड़कंप मच गया है। शनिवार को छुट्टी के दिन भी अन्न औषधि प्रशासन के अधिकारियों ने कार्रवाई की। वाड़ी से कई दिनों से सड़ी सुपारी का कारोबार चल रहा है। सुपारी गोडाउन का मालिक विजय शुक्ला कानपुर निवासी है, लेकिन 20 साल से nagpur में निवास कर रहा है। कानपुर में यह सुपारी की सप्लाई करता है। अब वाड़ी वडधामना ट्रांसपोर्ट में दहशत का माहौल बन गया है। दो नंबर का माल रखने वाले अब सावधान हो गए हैं। कार्रवाई चल रही थी तो पत्रकारों को जानकारी देने वाले शिवसेना नेता कुमार सावसेरे पर भी सुपारी व्यापारी विजय शुक्ला भड़क गए। दोनों में जमकर कहासुनी हुई। शिवसेना नेता आमने सामने अन्न सुरक्षा विभाग के सहायुक्त चंद्रकांत पवार को शिवसेना महाराष्ट्र वाहतुक सेना के जिला अध्यक्ष गणेश कान्हारकर ने सुपारी भरा ट्रक होने की जानकारी दी, लेकिन कान्हारकर को ही पवार ने उल्टा बोलकर बयान देने के लिए बुलाया। शनिवार छुट्टी का दिन होने के बावजूद पवार अपने दलबल के साथ आदर्श रोड लाइंस ट्रांसपोर्ट पर पहुंचे। अधिकारियों ने इस खबर की जानकारी शिवसेना nagpur शहर प्रमुख को दी। शहर प्रमुख मंगेश कड़ाव भी मौके पर पहुंचे। अपने ही शिवसेना गलत समझकर सरकार अपनी है। अधिकारियों के साथ अच्छी बात करने की समझ दी। महाराष्ट्र वाहतुक सेना के राकेश अग्रवाल, कुमार सवासेरे ने स्थानिक युवा सेना के नेता को फोन कर बुलाया। युवा नेता पहुंचते ही कार्रवाई करने का फरमान किया गया। अधिकारियों ने दो घंटे बाद कार्रवाई को आरंभ किया। चार घंटे बाद कार्रवाई खत्म की गई। सुपारी 350 बोरी आदर्श रोड लाइंस गोडाउन में सील कर रखी गई। सैंपल जांच के लिए भेजे गए हैं। रिपोर्ट आने के बाद आगे की कार्रवाई करने की जानकारी सहायक आयुक्त चंद्रकांत पवार ने दी है। चंद्रकांत पवार सह आयुक्त अन्न व औषध प्रशासन विभाग, सहायक आयुक्त शरद कोलते, अन्न सुरक्षा अधिकारी ग्रामीण ललित सोयाम, महेश चहांदे ने यह कार्रवाई को अंजाम दिया। बताया गया कि आसाम की सुपारी छह सौ रुपए किलो है, वहीं कर्नाटक की सुपारी तीन सौ रुपए किलो बेची जाती है। आसाम की सुपारी में कर्नाटक की सुपारी को मिला के बेची जाती है, जिस कारण सुपारी से लोग कर्क रोग के शिकार हो रहे हैं।
अन्न व औषध प्रशासन nagpur या कार्यालयाला मिळालेल्या माहितीच्या आधारे वडधामना येथील ए व्ही जी लॉजिस्टिक येथे आम्ही सगळे अधिकारी वर्ग उपस्थित झालो. येथे आल्यानंतर असे समजले की जी गाडी आहे, माल ट्रक आहे, त्याच्यामध्ये खराब सुपारी, किडकी सुपारी ही असल्याचे आमच्या निदर्शनास आले. आणि ही सुपारी जे आहेत हे नवीन चंद्र सिरसी कर्नाटक येथून ही कानपूरला श्रीजी सेल्स येथे जात असल्याचे त्यांच्या बिल्टीवरनं आणि इतर कागदपत्रावरनं आम्हाला आढळून आलेलं आहे. यानुसार आम्ही अन्न सुरक्षा मान्य कायद्याअंतर्गत याचा ना नमुना घेऊन की या सुपारीची जवळजवळ तीनशे पन्नास बॅग आहेत, त्याची बाजारभावाने किंमत ही बावन्न लाखाच्या आसपास आहे. एवढी सुपारी आम्ही ही जप्त करत आहोत आणि सदरचे आम्ही नमुने घेऊन हे प्रयोगशाळे येथे तपासणीसाठी पाठविण्यात येत आहे.
INBCN news के लिए वाड़ी से सुनील शेट्टी के साथ अभिषेक पानसे की रिपोर्ट।